जय श्री कृष्णा दोस्तों, B.S sharma family में आपका स्वागत है।
दोस्तों, शनिचरी अमावस्या है और साथ ही सर्वार्थ सिद्ध योग बना हुआ है, जिसके कारण देखिए नौ भाग्यशाली राशियों को बहुत ही श्रेष्ठ लाभ मिलने के योग बन रहे हैं। साथ ही दोस्तों, अमावस्या का दिन देखिए पितरों का माना जाता है। अगर हमारी कुंडली में पितर दोष होता है तो जिसके कारण देखिए संतान प्राप्ति में, पुत्र प्राप्ति में अवश्य ही रुकावट आती है। दोस्तों, आज की वीडियो में हम शनिचरी अमावस्या के दिन अगर एक वस्तु अगर आप गौ माता को खिला देते हैं तो यकीन मानिए आपकी कुंडली के जितने भी ग्रह दोष हैं, पितर दोष हैं, निश्चित ही वो दूर होते हैं और साथ ही आपको तैंतीस कोटि देवी देवताओं का आशीर्वाद मिलता है। दोस्तों, उसकी जानकारी देने से पहले अगर अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं कर रखा तो सब्सक्राइब अवश्य ही कर लें, बगल में बेल आइकन को दबा दें, जिससे मेरे आने वाली सभी लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके। दोस्तों, शनिचरी अमावस्या के दिन देखिए सबसे पहले स्नान करके अपने पितरों का तर्पण अवश्य करना चाहिए। आपको एक लोटे में जल लेकर कच्ची लस्सी बनाकर उसमें काले तिल डालकर पीपल पर जल अवश्य अर्पित करना चाहिए। अपने पितरों का तर्पण अवश्य करें। साथ ही दोस्तों, इस दिन देखिए आपको एक ताजे आटे की रोटी लेनी है या फिर ताजे आटे का आपको पेड़ा लेना है। उस पर आपको देखिए केवल दो बूंद सरसों के तेल की डालनी है, साथ ही थोड़ा सा गुड़ रख लें और साथ ही आपको थोड़े से काले तिल लेने हैं। उसकी लोई बनाकर या आप रोटी बनाकर किसी भी गौशाला में जाएं और वहां पर आपको काले रंग की गौ माता को खिला देना है। यकीन मानिए आपकी कुंडली के जितने भी पितर दोष हैं वो दूर होंगे, आपको अपने पितरों का आशीर्वाद मिलेगा, साथ ही आपको तैंतीस कोटि देवी देवताओं का आशीर्वाद मिलेगा। दोस्तों, सबसे पहले तो देखिए गौ माता के चरण स्पर्श करें। जो भी वस्तु आप रोटी या पेड़ा ले गए हैं उसे खिला दें और साथ ही आप गौ माता के मतलब शरीर पर स्पर्श करते हुए चार परिक्रमा अवश्य लगाएं। गौ माता के सींगों को भी अवश्य ही स्पर्श करें, क्योंकि गौ माता के सींगों में भगवान विष्णु का और भगवान शंकर का वास माना जाता है। दोस्तों, अगर आपको काले रंग की गौ माता ना मिले तो आप किसी भी रंग की गौ माता को खिला दें। यकीन मानिए इस दिन ये वस्तु खिलाने से आपकी कुंडली के जितने भी ग्रह दोष हैं, पितर दोष हैं, अवश्य ही दूर होते हैं और शीघ्र ही आपको संतान सुख की प्राप्ति होती है। दोस्तों, इस दिन देखिए सूर्य, चंद्रमा और बुध की युति से बहुत ही सर्वार्थ सिद्ध योग बना हुआ है। नौ भाग्यशाली राशियों को श्रेष्ठ लाभ मिलने के योग बन रहे। इन भाग्यशाली राशियों में सबसे पहली है वृष, मिथुन, कर्क, सिंह, कन्या, तुला, धनु, मकर और कुंभ। शनिचरी अमावस्या इन राशि वालों के लिए बहुत ही श्रेष्ठ रहने वाली है। संतान सुख के साथ साथ धन लाभ के भी बहुत अच्छे योग बनेंगे। हर कार्य में इनको सफलता मिलेगी। दोस्तों, इस दिन ये उपाय अवश्य करें। यकीन मानिए अगर आपकी कुंडली में पितृदोष है जिसके कारण आपको मनवांछित संतान की प्राप्ति नहीं हो पा रही है तो इस दिन ये उपाय अवश्य करें। निश्चित ही आपको अपने पितरों का आशीर्वाद मिलेगा।
और आपको मनवांछित संतान की प्राप्ति होगी। दोस्तों, अगर आपको हमारी जानकारी वीडियो पसंद आई हो तो इसको लाइक अवश्य ही करें। आप सभी को।